क्षेत्र में अगस्त में आई बाढ़ एक आपातकालीन स्थिति थी, जो पिछले 100 वर्षों के बाद पैदा हुई है। क्षति अथाह है। हालांकि जब केंद्र को बुनियादी ढांचे, कृषि और पशुधन के नुकसान के आंकड़े प्रस्तुत करते हैं तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन सहायता कोष के मानदंडों को पूरा करना आवश्यक है। इसलिए केंद्र को अंतिम योजनाएं भेजते समय सड़कों, सिंचाई और पशुओं के नुकसान के मुद्दे, संदर्भों और योजनाओं के साथ डेटा जमा करे, ऐसा सुझाव केंद्रीय टीम ने दिया।
इस संबंध में शनिवार को विभागीय आयुक्त कार्यालय में एक संभागीय बैठक आयोजित की गई। 30, 31 अगस्त और 1 सितंबर को आई बाढ़ ने पूर्वी विदर्भ के सभी पाँच जिलों नागपुर, चंद्रपुर, भंडारा, गोंदिया और गढ़चिरौली को गंभीर नुकसान पहुंचाया। इससे पहले सितंबर में टीम ने तीन दिवसीय निरीक्षण किया था। उसके बाद वरिष्ठ अंतर विभागीय अधिकारियों के एक दल ने केंद्र सरकार को वित्तीय सिफारिशें करने के लिए दूसरी बार राज्य सरकार का दौरा किया, ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि प्राथमिक चिकित्सा, पंचनामा, वित्तीय सहायता लोगों तक पहुंचे और बुनियादी ढांचे के लिए राज्य सरकार द्वारा आवश्यक अतिरिक्त सहायता को मंजूरी दी जाए। 24 से 26 दिसंबर तक विभागों में सीधे निरीक्षण के बाद संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार ने केंद्र से लगने वाली सहायता के लिए वित्तीय योजना पर केंद्र पाठक से चर्चा की। बैठक की अध्यक्षता राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी रमेश कुमार गंटा ने की व उनके नेतृत्व में बी कॉल, केंद्रीय नियंत्रण विभाग के अधीक्षण अभियंता महेंद्र सहारे, केंद्रीय कृषि मंत्रालय नागपुर निदेशक आरपी सिंह, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग विभाग मुख्य अभियंता तुषार व्यास उपस्थित थे। वहीं संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार के मार्गदर्शन में जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे, मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, कार्यकारी निदेशक विदर्भ सिंचाई विकास निगम जीमो शेख, जल संसाधन विभाग के मुख्य अभियंता बी एस कुम्हारे, जीवन प्राधन संतोष गावनकर, उपायुक्त मिलिंद साल्वे उपस्थित थे। इस दौरान संभागीय आयुक्त संजीव कुमार ने विभिन्न विभागों से मदद की मांग कर आंकड़े प्रस्तुत किए। इसमें जल आपूर्ति योजना, सिंचाई विभाग, ग्रामीण क्षेत्रों में इमारतों, समाज भवन, कब्रिस्तान सुविधाओं, सार्वजनिक शौचालयों, सड़कों, पुलों, जिला परिषद के तहत सड़कों, बिजली विभाग और स्वास्थ्य विभाग को नुकसान की जानकारी उन्होंने दी। राज्य सरकार ने अब तक 15 सितंबर की तारीख के अनुसार लगभग एक सौ उनासी करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। उन्होंने कहा कि जीवन के नुकसान, पशुधन की हानि, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में पुनर्वास, अस्थायी आश्रय, कृषि वस्तुओं की हानि, बाढ़ के बाद आवश्यक वस्तुओं का वितरण, दुकानदारों को राहत सहित विभिन्न मुद्दों पर सभी पाँच जिलों में तुरंत धनराशि का वितरण किया गया। हालांकि केंद्र सरकार के राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन सहायता कोष के अनुसार लगभग एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की राशि का अनुमान जल आपूर्ति योजनाओं, सिंचाई के बुनियादी ढांचे के निर्माण, सड़कों, पुलों, बिजली की आपूर्ति और बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में स्वास्थ्य प्रणाली के लिए लगाया गया था। हालांकि विभाग में किए गए पंचनामा और प्रत्यक्ष निरीक्षण के अनुसार बुनियादी ढांचे, कृषि, घरों को नुकसान, पशुधन को नुकसान, सड़कों को नुकसान पहुंचाने के लिए नुकसानदायक है। इसलिए समिति को यह सिफारिश की गई थी कि केंद्र सरकार को लगभग 632 करोड़ रुपए की अतिरिक्त सहायता प्रदान करनी चाहिए, जिसके लिए मानदंडों के अनुसार लगभग एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए थे। इस समय समिति के सदस्यों ने स्वीकार किया कि विभाग में बाढ़ आकस्मिक और गंभीर थी। सर्वेक्षण से पता चला कि इस अवधि के दौरान बड़ी मात्रा में बुनियादी ढांचों को नुकसान पहुंचा था। हालांकि उन्होंने कुछ सुझाव दिए। इसमें परिवहन प्रणाली में शीतग्रस्त पुलों का महत्व और उनके द्वारा प्रभावित परिवहन प्रणाली, सड़क क्षति का चरणबद्ध विश्लेषण, कृषि रिपोर्टों में आवश्यक कृषि सहायता के घटकों पर विश्लेषण, साथ ही सड़कों, सिंचाई, पशुधन के लिए केंद्रीय आपदा प्रबंधन सहायता कोष के मानदंडों के अनुसार सभी रिपोर्टों की तैयारी।